नमस्कार, मैं नीजू स्वागत करता हूं सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, चटपटी और मज़ेदार बातें हमेशा करता हूं काफ़ी लंबे समय के बाद। जी हाँ, Vikas Singh Birappan, कई सारे सवाल हैं इनसे, इंडस्ट्री से यानी कि कैमरे से काफ़ी दूरी बनाते हैं, लेकिन आज कैमरे पर यानी गॉसिप के कैमरे पर सबसे पहले भैया स्वागत करता हूं। कैसे हैं?
प्रणाम सब लोग के, भोजपुरी गॉसिप के सभी परिवार के, सभी दर्शक के, जितना लोग रुआ लोग देखत है लोगन। ऐसा हूँ ये चैनल पर कई बार हमारे Interview आइल बाटे, तो आप सब लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। एकरा के तनी और बड़ करत रही लोगन, सब्सक्राइब करी लोगन, चैनल के लाइक करी लोगन, शेयर करी लोगन।
भैया सबसे पहले तो सवाल यही है कि कैमरे से दूरी क्यों?
सच्चाई का ज़माना नहीं है, सच्चाई बोल देंगे बुरा लग जाएगा लोग को, तो थोड़ा सा दूरी बना लेना उचित है।
हम्म, सही बात है,
सभी कलाकार से मिलजुल कर रहना है,
काम भी करना है,
काम तो नहीं करना है, इसका हमको डर नहीं है। कोई मेरे साथ काम नहीं करेगा, मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा।
हम्म, लेकिन
यही एक सच्चाई है, यही बोल दिया अभी।
इसीलिए भैया सबसे पहले सवाल ये होगा कि खेसारी जी की film Sangharsh 2 new release date आया, New Trailer आया, रिएक्शन, नया ट्रेलर आपने देखा?
मैंने देखा, फिल्म बहुत अच्छी है, मैं फिल्म देखा हूँ,
हम्म, हम्म,
पूरी फिल्म नहीं देख पाया था उस समय, लेकिन मुझे फिल्म अच्छी लगी, ट्रेलर भी अच्छा लगा।
हम्म,
और जिस दिन लगेगा, हम अगर संभवतः हमको लग रहा है कि पटना ही रहेंगे तो मैं और खेसारी जी एक साथ देखेंगे।
हम्म, हम्म, प्रीमियर तो होने वाला ही है।
प्रीमियर तो होगा और प्रीमियर होगा और हम और भाई साथ में ना देखें तो इसका तो कोई मतलब ही नहीं है।
हम्म,
तो दोनों भाई और आप लोग भी साथ ही देखेंगे।
हम्म, जी जी।
और मुझे विश्वास है कि बहुत दिन बाद सिनेमा हॉल में एक साथ हम लोग फिल्म देखने भी जाएंगे और बहुत अच्छी फिल्म है, जितना कहें वो कम है, क्योंकि फिल्म में बहुत अच्छा गम है, फिल्म का अलग मज़ा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो आप सभी परिवार से, परिवार के साथ भी फिल्म देखने जा सकते हैं। सभी लोगों को बोलूँगा एक बार सिनेमा हॉल जाएं, और सिनेमा हॉल जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक किसी अच्छी फिल्म के लिए सिनेमा हॉल में आप लोग नहीं जाएंगे तब तक लोग अच्छी फिल्म नहीं बनाएंगे।
हम्म,
तो जो भी प्रोड्यूसर है रत्नाकर जी, जो भी उनके डायरेक्टर हैं पराग पाटिल जी हैं, बाकी सब लोग को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ अच्छी फिल्म बनाने के लिए, क्योंकि अच्छी फिल्म बनाना आज के डेट में बहुत मुश्किल है।
हम्म,
बजट का प्रॉब्लम होने लगता है, आर्टिस्ट डेट का प्रॉब्लम करने लगता है, प्रोड्यूसर लोकेशन और कम बजट का प्रॉब्लम करने लगता है। तो एक अच्छी फिल्म बनी है, उसको खूब सपोर्ट कीजिए, खूब प्यार दीजिए कि लोग अच्छी फिल्म बनाना शुरू करें।
हम्म। लेकिन भैया टेलर की बात करेंगे, दो पहला जब टीजर आया था तो एक डायलॉग था कि पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, टेलर में भी वही दिखाया गया है, लेकिन जो नया ट्रेलर है उसमें खेसारी जी का एक लास्ट में एक सीक्वेंस डाला गया है, नया लुक, लंबे लंबे दाढ़ी है, लंबे लंबे एकदम बाल है, हाफ पैंट में बैठे हुए हैं, जेल के अंदर है। ये लुक ऐसा लग रहा है कि बहुत ही डिफरेंट, जैसे बॉलीवुड का जैसा लुक होता है या फिर साउथ का लुक डिज़ाइन किया जाता है उस तरीके से लुक है। लुक को लेकर कुछ आपके दिमाग में चल रहा है कि क्योंकि इस फिल्म में कई सारे वेरिएंट खेसारी जी के दिख रहे हैं।
वही तो सस्पेंस है, वही तो खोलना नहीं है कि वो लुक कहाँ का है, किस सीन का है और वो क्या कहना चाहता है, वही सिनेमा है।
हम्म। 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 हम्म।
एक पोस्टर ही सिनेमा होता है।
हम्म।
साउथ के लोग हर बात में आप लोग भी बोलते हैं साउथ का ये, साउथ का वो, तो पोस्टर ही फिल्म है।
हम्म। हम्म।
वहाँ अलग-अलग फिल्म के अलग-अलग पोस्टर देखेंगे। यहाँ तो पचास पोस्टर हमारे सामने टांग दीजिए, तीस पोस्टर आपस में ही मैच करेगा।
हम्म। हाँ बिल्कुल सही बात।
हम इसमें हैं, वो इसमें है, वो इसमें है, पोस्टर एक ही जैसा है, हीरो हीरोइन वही है, सब उसमें लगेगा जी ये उधर का है, वो नाम हटा दो तो कोई पता नहीं चलेगा जी कौन किस फिल्म का पोस्टर है।
हम्म।
तो वही एक तो लुक है।
मतलब मेन प्लस पॉइंट है।
हाँ, फिल्म जब देखने चलेंगे तो आपको लगेगा जी वो लुक कहाँ का है और किस किस लिए है।
हाँ, लेकिन इसमें कृति जी, कृति खेसारी जी की बेटी है, लंबा सा डायलॉग दिया गया है। कृति यादव हालांकि दूसरी फिल्म है, पहले दुल्हन गंगा पार थी और सेकंड फिल्म, तो क्या लग रहा है कि कृति जी जो है अब भोजपुरी इंडस्ट्री में भी काम करेगी क्या?
नहीं नहीं, कृति भोजपुरी इंडस्ट्री में काम नहीं करेंगी। <clears throat> वो डायरेक्टर साहब का मन था, ऐसा रोल था ये कृति से कराएं, तो उस पर बहुत सारा बात हो रहा था बीच में कि नहीं ये नहीं करना है, ये है वो है, लेकिन खेसारी जी का बड़प्पन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
खेसारी जी बोले अगर आप लोग को यही है कि वही वो उस रोल को प्ले करे और अच्छा करेगी तो आप लोग कराइए, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
लेकिन मुझे लगता है कि कृति को जब मुझसे बात हुआ है, वो कृति का मन में ये है कि मुझे आईएएस बनना है, तो मेरा भी यही रहेगा जो आईएएस बने, आईपीएस बने।
हम्म। हम्म।
ये तो बाप दादा से चल रहा है तो आगे मन करेगा तो चला ही लेगी, पार्ट टाइम तो वही है। जब चाहेगा खेसारी भाई, जब चाहेंगे अपने लड़की के लिए कितनी बड़ी बड़ी फिल्म बना सकते हैं, लेकिन खुद को बनाना और डायरेक्टर साहब को कृति के घर पे आके कृति को ले जाके शूटिंग कराना, ये दोनों में अंतर है।
ये हम्म। हम्म।
खुद करना और किसी को बुला के एक्टिंग करवाना, दोनों में अंतर है। इसका मतलब बहुत अच्छी एक्ट्रेस एक्ट्रेस है वो, जिससे उनको बुला के और पराग भाई और रत्नाकर जी काम काम दिए और काम कराए और बहुत अच्छा काम किए, बहुत अच्छा काम किए, बहुत अच्छा लग रहा है उसका डायलॉग।
हम्म। हम्म।